अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छा तो बच्चों, हमने पिछले लेसन में सीखा था कि हम नंबर्स को एडिशन कैसे करते हैं, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। आज भी हमने एडिशन ही करनी है, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के साथ। ये हमारी day to day routine life से मैच करती हैं चीज़ें। तो हम इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे। इस क्वेश्चन को करने का सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि आप अपने क्वेश्चन को थ्री से फोर टाइम्स पढ़ते हैं। उससे क्या होता है, उससे आपको क्वेश्चन की अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, आपको समझ आ जाती है कि आपने करना क्या है, आप कंफ्यूज नहीं होते हैं कहीं। ठीक है, जब भी इस तरह से क्वेश्चन आपको करने पड़े, आपने यही ट्रिक आजमाना है कि आपने तीन से चार बार मस्ट इसको पढ़ना है। तो चलिए आइए हम इस क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं। In a library there are 42,725 books. Administration decided to add 22,500 new books. अब ये तो हो गया क्वेश्चन, इसमें हमने फाइंड आउट क्या करना है। यहाँ पर क्या किया गया है कि एक क्वेश्चन के दो पार्ट्स बना दिए गए हैं। हमने इस क्वेश्चन में दो पार्ट्स सॉल्व करने होंगे। वो किस तरह से, आइए देखते हैं। पहले तो हम स्टेटमेंट बनाते हैं। इस क्वेश्चन में स्टेटमेंट बनाने के हाफ मार्क्स होते हैं। अगर हम स्टेटमेंट नहीं बनाते तो हमारे मार्क्स कट हो जाते हैं, राइट। क्या पहली स्टेटमेंट बनेगी? In a library there are 42,724, 25 books. हम स्टेटमेंट बनाएंगे बुक्स इन लाइब्रेरी। एक लाइब्रेरी में कितनी बुक्स हैं, ये लीजिए, कितनी है? 42,000। आपको पता है ना कि टू नंबर्स के बाद गैप आता है, इससे हमें पता लग जाता है कि ये थाउजेंड की फैमिली से बिलोंग करते हैं। इसको हम इकट्ठा पढ़ते हैं, 42,700, 100 की प्लेस पर एक ही डिजिट है, हम वंस और टेंस को मिला के पढ़ते हैं 25। तो ये क्या बना? 42,725। चलिए आपको याद रहे, मैं ऊपर मेंशन भी कर देती हूँ। Ones, tens, hundred, thousand and ten thousand, right. इस तरह से आपको याद रहेगा। हमारी सेकंड स्टेटमेंट क्या बनेगी? Administration decided to add 22,500 new books. तो हम यहाँ पर ये स्टेटमेंट बनाएंगे, एडेड बुक्स, इतनी बुक्स ऑलरेडी मौजूद थी और जो न्यू बुक्स ऐड की हैं उनकी तादाद है 22,500, राइट। ये हमारी स्टेटमेंट्स बन गई। अब हमने करना है इनको सॉल्व। हमने इसको क्या करना है ये हमें स्टेटमेंट पढ़कर ही पता चलेगा। पहला पार्ट है find the total numbers of books in the library. तो बच्चों यहाँ पर जो टोटल लिखा हुआ है ना, यहाँ से हमें पता चल जाता है कि हम इसको प्लस करने वाले हैं, एडिशन करेंगे हम इसकी। Find the total number of books in the library. अब टोटल से पता चल गया हमने प्लस करना है, तो हम यहाँ जल्दी से प्लस का साइन पुट करेंगे और इसको प्लस करेंगे। फाइव प्लस ज़ीरो, किसी भी नंबर में ज़ीरो को आप ऐड करते हैं तो आंसर वही नंबर आता है फाइव। टू में हमने ज़ीरो ऐड किया, टू आ जाएगा। सेवन में फाइव प्लस करें, seven eight nine ten eleven twelve, twelve आ गया। तो हम अपनी राइट साइड वाला नंबर यहाँ पर राइट करेंगे और लेफ्ट साइड वाला नंबर ऊपर कैरी में चला जाएगा, राइट। वन प्लस टू थ्री, थ्री प्लस टू फाइव। यहाँ पर सिंगल डिजिट है, यहाँ पर आगे कैरी नहीं जाएगा, ठीक है, वो डिजिट हम यहीं पर राइट कर देंगे। फोर प्लस टू सिक्स। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ बुक्स क्या आया? टोटल बुक्स कितनी है? ये है sixty five thousand two hundred and twenty five, right. ये यहाँ पर हमारा क्वेश्चन का ए वाला पार्ट हो गया सॉल्व। अब हमारे पास सेकंड पार्ट भी मौजूद है, हमने उसको क्या करना है देखते हैं। If 23,890 more books are added, then find the total number of books. क्या मतलब? मतलब ये कि हमने जो बुक्स ऐड कर ली इसमें मोर बुक्स ऐड हुई हैं। कितनी बुक्स ऐड हुई हैं? यहाँ पर स्टेटमेंट बना लेंगे, more books, right. More books कितनी ऐड हुई हैं?
Three thousand eight hundred and ninety. Statements तो हमारी बन गई हैं। हमने क्या करना है? फाइंड द टोटल नंबर। यहाँ पर अगेन वर्ड यूज हुआ है टोटल, मीन प्लस एडिशन। तो जब हमें पता चल गया कि एडिशन है, हमने जल्दी से यहाँ पे साइन पुट करना है ताकि हमारे माइंड से स्किप ना हो जाए कि हम करने क्या वाले हैं। ओके, क्या किया? टोटल, जो इनका टोटल आया है उसमें ये नंबर भी ऐड कर दिया है। फाइव प्लस ज़ीरो फाइव, टू में नाइन प्लस किया इलेवन। राइट साइड पे भी वन है, लेफ्ट साइड पे भी वन है, तो हमने एक वन नीचे लिखा, राइट वाला, और लेफ्ट वाला अगले नंबर में कैरी दे दिया। वन प्लस टू थ्री, थ्री में एट ऐड करेंगे तो क्या आएगा? Eight nine ten eleven, again eleven आ गया। हम यहाँ पर वन लिखेंगे और लेफ्ट वाला वन नेक्स्ट नंबर के साथ कैरी में दे देंगे। अब फिर इसको करते हैं, थाउजेंड प्लेस पर हमारे पास है वन फाइव और थ्री, वन प्लस फाइव सिक्स, सिक्स में थ्री ऐड किया नाइन, सिंगल डिजिट है पूरा, हम यहीं पर राइट करेंगे। यहाँ पर कैरी जाने के लिए कुछ भी नहीं है हमारे पास। सिक्स प्लस टू क्या हो गया? एट। अब हमारे पास क्या स्टेटमेंट बनेगी? हमने again total number find out करना था, तो हम यहाँ पर अगेन राइट कर देंगे टोटल बुक्स। जी, हमारे पास टोटल बुक्स कितनी है? Eighty nine thousand one hundred and fifteen. Done हो गया। पहले हमारे पास थी sixty five two hundred twenty five, फिर नया टोटल हमने निकाला है eighty nine thousand one hundred and fifteen. देखा बच्चों, ये क्वेश्चंस कितने इजी होते हैं। जब हम इस तरह से क्वेश्चन देखते हैं तो हम पहली नज़र में तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब हम क्या करें, क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करें। लेकिन मैंने आपको सबसे बेहतरीन तरीका बताया कि आप स्टेटमेंट्स पर फोकस करें, इनको पढ़ें। जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे हमने इनको ईजीली और क्विकली सॉल्व कर लेना है। ठीक है, आपने प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है ढेर सारी, ताकि आपको नेक्स्ट टाइम इस तरह के क्वेश्चन में किसी किस्म की कोई डिफ़िकल्टी फील ना हो। ठीक है, अब हम मिलेंगे नए लेसन के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक आप इनकी प्रैक्टिस करके रखिए। अल्लाह हाफिज़।